Jyotikalashyatra जब घरों घरों में जाए, जिस केंद्र से गुजरे, जिस संस्थान से गुजरे, तो वहाँ पर लोग उस दिन ज्योति अवतरण के पर्व की तरह से उसको मनाएं। आज हमारे यहाँ से ज्योति का आगमन होने वाला है और साधारण नहीं है। ये ज्योति वो ज्योति है जो गुरुदेव की 100 वर्ष की तप साधना के भाव को लेकर के आ रही है। तो जब वो आए तो हमारी तैयारी भी उसी अनुरूप होनी चाहिए। हम लोगों के स्वयं के अनुष्ठान हुए हों, हम लोगों ने खुद ने अनुष्ठान किया हो, जगह जागृत हो, उसके संस्कार इस योग्य हों कि वहाँ पर गुरुदेव की चेतना, गुरुदेव की ज्योति प्रवेश कर सके। और जब वो प्रवेश कर सके तो वहाँ पर दीप यज्ञ हो, संस्कार हो, साथ साथ मिलकर के लोग एक दूसरे के साथ बातचीत करें और आगे की योजना का निर्धारण करें। तो सिर्फ ये नहीं कि वहाँ पर कलश की यात्रा पहुँचे और पहुँचने के बाद लोग प्रणाम करें और अपने अपने घरों को जाएं। उद्देश्य यह है कि जब पहुँचे तो पहुँचने से पहले की यात्रा हो जाए, पहुँचने से पहले हर व्यक्ति को पता चल जाए कि यहाँ पर गुरुदेव की चेतना को लेकर, गुरुदेव की ज्योति को लेकर के यात्रा पहुँच रही है। पहुँच रही है तो उसी के अनुरूप हमें व्यवस्था बनाने की, जगह को जागृत करने की आवश्यकता है। गुजरात को ही और दिल्ली एनसीआर को हम लोग लें तो लगभग 70 या 80% केंद्र ऐसे होंगे जो स्वयं पूज्य गुरुदेव की स्थापना रहे होंगे। और उन सारी जगहों पर जहां गुरुदेव के चरण स्वयं पड़े, हम लोग सोच करके देखें कि वहां पर तो दोहरे सौभाग्य की घटना घट रही है। गुरुदेव के चरण पड़े और गुरुदेव के द्वारा ही प्रज्वलित Akhnaddeepak की ज्योति की भावना को लेकर के यात्रा पहुंच रही है। तो उस यात्रा को तो और भी गंभीरता के साथ धारण करने की आवश्यकता है। साथ साथ जिन जिन घरों में पहुंचे वहां पर मेरा निवेदन होगा कि उस घर को हम लोग कुछ इस तरीके से सुसज्जित करें कि पता चले कि यहाँ पर ये यात्रा पहुंची थी। जब हनुमान जी लंका पहुंचे तो विभीषण के घर की पहचान बहुत दूर से हो गई। क्यों? राम राम लिखा हुआ था। वैसे ही इतनी सारी भीड़ के मध्य में GayatriPariwaar के कार्यकर्ता के घर की पहचान दूर से हो जानी चाहिए। उसको देख करके पता चलना चाहिए कि यहाँ पर गुरुदेव निवास करते हैं। वहां पर या तो gayatrimantra का स्टिकर हो या गुरुदेव का चित्र हो या फिर हम बदलेंगे युग बदलेगा लिखा हो, यहाँ पर कोई ना कोई ऐसी पहचान हो जो GayatriPariwaar की विशिष्ट पहचान है। जिन जिन घरों में वो ज्योति पहुंचे वहां पर उनसे यही निवेदन किया जाए कि आप कम से कम एक प्रतीक तो यहाँ पर स्थापित करिए जिसको देख करके व्यक्ति महसूस कर सके कि इस घर के अंदर Akhnaddeepak की ज्योति को लेकर के जो यात्रा पहुंची थी उसके प्रतीक यहाँ पर उपस्थित है। उस भावना को जगाने का काम करने की आवश्यकता है।
अगर आपको हमारी यह वीडियो पसंद आई हो तो इसको लाइक करें, कमेंट और शेयर ज़रूर करें। साथ ही हमारे यूट्यूब चैनल RishiChintan को सब्सक्राइब कर बेल आइकन भी दबाएं ताकि आपको आने वाले वीडियोस की नोटिफिकेशंस मिलती रहें। धन्यवाद।